हेलो मेरे प्यारे साथियों, एग्जाम तो बहुत ही नज़दीक आ चुका है। ऐसे में इस समय आपके मन में क्या चल रहा है एग्जाम को लेकर, हमें कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उससे पहले दोस्तों आप सभी प्यारे साथियों के लिए साइंस के हम तांडव ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आए हैं। आपको साइंस में 90 प्लस लाने में यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा, क्योंकि इसमें हम आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन साइंस का बताने वाले हैं और एकदम लड़ने वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हैं। अगर आप सभी मेरे प्यारे साथी इस बार मैट्रिक का एग्जाम देने वाले हैं, आपको पता ही होगा कि सत्रह फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, उससे पहले इस वीडियो को देखना बहुत ही आवश्यक है, ठीक है। तो अभी हम आपको साइंस बता रहे हैं और शाम में आपको मैथ का बताएंगे, ठीक है। अठारह फरवरी को आपका साइंस का पेपर होने वाला है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा सभी मेरे सभी मेरे प्यारे साथियों, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना आपका टाइम लिए, ठीक है। पहला नंबर क्वेश्चन दोस्तों है आपका कि प्रकाश की किरणें गमन करती है, प्रकाश की किरणें गमन करती है, तो प्रकाश की किरणें हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है, सीधी रेखा में। आंसर होगा ए नंबर, प्रकाश की किरणें हमेशा सीधी रेखा में ही गमन करती है। और निर्वात में प्रकाश की चाल कितना होता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है। जब पूछेगा सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है तो आप लोग कंफ्यूज होकर ऑप्शन नंबर ए पर टिक मत लगाइएगा, बी पर टिक लगाइएगा, अवतल दर्पण को होता है, क्योंकि अवतल दर्पण में दाढ़ी बनाने का अवतल दर्पण का ही उपयोग करते हैं हम लोग। सौर्य कुकर में भी अवतल दर्पण का ही उपयोग हम लोग करते हैं। तो आंसर आप लोग बी पर टिक लगाइएगा आप सभी मेरे प्यारे साथी। अब देखो तीन नंबर प्रश्न आ गया, निर्वात में पर, निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होती है? तो निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस के पर आठ मीटर पर सेकंड मीटर पर सेकंड होती है। मीटर पर सेकंड, कंफ्यूज मत होइएगा, हर जगह पर वही दिया तीन गुणे दस के पर आठ, लेकिन उसका मात्रक जो है वो सेंटीमीटर कहीं किलोमीटर कर दिया, लेकिन आपका आंसर होगा ए नंबर, ए पर आप लोग टिक लगाइएगा सभी मेरे प्यारे साथी। अब देखो चार नंबर मेरे प्यारे साथी, चार नंबर क्वेश्चन देखो, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? तो देखो मानव नेत्र में उत्तल लेंस पाया जाता है। याद रखना हमेशा हमेशा मनुष्य में मतलब कि मानव नेत्र में उत्तल लेंस ही पाया जाता है। अगर मेरे प्यारे साथी, अगर आप लोगों को हर सब्जेक्ट का vvi एकदम तांडव सब्जेक्टिव क्वेश्चन चाहिए तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक मिलेगा और एक मेरा चैनल नया चैनल का लिंक मिलेगा। आप लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे थे सर एक नया चैनल बनाइए, और उसी चैनल की मदद से हम आपको हर सब्जेक्ट का सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने का प्रयास करें और पूरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन लड़ जाएगा। क्योंकि दोस्तों इसके पिछले साल हम एग्जाम के टाइम जो भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए थे, संस्कृत में लेटर हो गया, हिंदी में लेटर हो गया, साइंस का सब्जेक्टिव, किसी भी सब्जेक्ट का सब्जेक्टिव हमको बताया था ना, पूरा लड़ गया था। बाद में बहुत सारे छात्रों को पछतावा हुआ था। तो जाकर आप लोग सब्सक्राइब करिए और वहाँ पर आपको दो मतलब कि एक दिन में पाँच पाँच सब्जेक्टिव मतलब पाँच पाँच सब्जेक्ट का सब्जेक्टिव क्वेश्चन बता रहे हैं, पूरे मतलब कि सब्जेक्ट का सब्जेक्टिव क्वेश्चन एक ही दिन में बता दे रहा हूँ। तो जाकर चैनल को सब्सक्राइब करिए आप लोग, ठीक है। और उसी चैनल की मदद से आपको इलेवंथ का हम बेसिक स्टार्ट करेंगे उसी चैनल पर, जैसे एग्जाम खत्म होगा उसी पर स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो मतलब एक बार बोल देते हैं, जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है।
पाँच नंबर आपका प्रश्न है क्या, मानव नेत्र जिस भाग पर प्रतिबिंब बनाते हैं वह भाग कौन सा है? तो मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है उस भाग को हम लोग दृष्टिपटल कहते हैं, और दृष्टिपटल का एक और नाम होता है रेटिना। अगर ऑप्शन में रेटिना भी दिखे तो रेटिना पर भी आप लोग टिक लगा सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप लोग, अगला प्रश्न आपका है, मानव नेत्र का दूरबिंदु है। मानव नेत्र का दूरबिंदु क्या होता है मेरे प्यारे साथी? मानव नेत्र का दूरबिंदु अनंत होता है। अगर आपका जो मतलब कि स्वस्थ आँख है तो आप स्वस्थ आँख से अनंत दूरियाँ देख सकते हैं, तो आंसर आपका डी नंबर होगा। ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है। क्या होता है मेरे प्यारे साथी? जूल होता है ऊर्जा का एसआई मात्रक, आप लोग याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में किसका अर्थ जल है? निम्न में किसका अर्थ जल होता है मेरे प्यारे साथी? निम्न में किसका अर्थ जल होता है? तो हाइड्रो का मतलब जल होता है। निम्न में हाइड्रो का मतलब क्या होता है ना, जल होता है, ठीक है। जल का मतलब क्या होता है? हाइड्रो, हाइड्रो का मतलब जल, ठीक है, याद रखिएगा। <coughs> अब देखो अगला प्रश्न देखो, विद्युत धारा का एसआई मात्रक। विद्युत धारा यानी कि इलेक्ट्रिक करंट का एसआई यूनिट क्या होता है? तो इलेक्ट्रिक करंट का एसआई मात्रक एम्पियर होता है। एम्पियर जिसको कैपिटल ए से सूचित करते हैं। आवेश का कूलम हो जाएगा और विद्युत शक्ति का वाट हो जाएगा और विभवांतर का वोल्ट हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक वोल्ट कहलाता है, तो एक वोल्ट बराबर एक जूल पर कूलम होता है। एक जूल पर कूलम, आंसर आपका बी नंबर हो जाएगा मेरे प्यारे साथी, एक जूल पर कूलम होगा, ठीक है, होगा ना बी नंबर। अब देखो अगला क्वेश्चन है, घरों में जो घरों में विद्युत से दुर्घटना किसके कारण होती है? आप लोग देखे होंगे कि जब आपके घरों में कोई तार तार वगैरह सड़क मतलब कि शॉर्ट खाता है, यानी कि सड़क सर्किट होता है, यानी कि मतलब कि लघुपतन के समय उसका परिपथ का मान अधिक बढ़ जाता है, तो जिसके कारण शॉर्ट तार हो जाता है। तो शॉर्ट सर्किट के कारण ही आपके घरों में विद्युत के कारण दुर्घटना होती है, मतलब ज़्यादा उसका प्रतिरोध हो जाता है, तो ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपका, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा को संकेत करता है? तो अंगूठा फोर्स की दिशा को यानी कि बल की दिशा को संकेत करता है। बल की दिशा यानी कि सी नंबर होगा, वो बल की दिशा को संकेत करता है मेरे प्यारे साथी, ठीक है। अब अगला देखो, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी कार्बन डाइऑक्साइड होता है। कार्बन डाइऑक्साइड आंसर होगा सी नंबर। ग्लोबल वार्मिंग के लिए कार्बन डाइऑक्साइड ही मतलब कि आवश्यक है, ठीक है, याद रखना, अब मतलब कि उत्तरदायी है। चौदह नंबर प्रश्न है, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनाना किस प्रकार की अभिक्रिया है? साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनाना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो वह उष्माक्षेपी, उसको हम उष्माक्षेपी बोलते हैं। जैसे कि श्वसन भी एक उष्माक्षेपी अभिक्रिया, तो यह भी उष्माक्षेपी हो जाएगा। आंसर क्या होगा? आंसर आपका बी नंबर होगा। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न है, उपचयन वह प्रक्रिया है जिसमें, देखो उपचयन वह प्रक्रिया है जिसमें ऑक्सीजन का वियोग भी योग होता है और वहाँ पर हाइड्रोजन का ह्रास यानी कि मतलब ऑक्सीजन का योग यानी कि क्या होता है ना, वृद्धि होता है, और हाइड्रोजन का वियोग यानी कि ह्रास होता है, जबकि इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, यानी कि आंसर हम डी पर टिक लगाएंगे, सभी होता है। अगला क्वेश्चन आ गया, निम्नलिखित में कौन ऑक्सीकारक है। ऑक्सीकारक पूछा है ना तो काफ़ी इसमें कंफ्यूज हम लोग हो जाते हैं। तो एच टू क्या होता है, एच टू एक ऑक्सीकारक होता है। अवकारक पूछेगा तो अवकारक में ये चला जाएगा, अवकारक में सी नंबर चला जाएगा कि नहीं, क्योंकि ऑक्सीकारक एच टू ना होता है, एच टू होता है कि नहीं, थोड़ा हमें कमेंट करके बताइए। तो देखिए एच टू होगा, ठीक है। अब देखो अगला क्वेश्चन है, किसी अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है, किसी भी अम्लीय विलयन का पीएच मान सात से कम होता है। अगर क्षारीय विलयन का पीएच मान पूछे, अम्लीय का पूछा है तो सात से कम देंगे, अगर क्षारीय विलयन का पीएच मान पूछे तो सात से अधिक पर टिक लगाइएगा, ठीक है। अगर उदासीन का पूछे तो केवल और केवल सात पर टिक लगा दीजिएगा, सात के बराबर, ठीक है। अब अगला प्रश्न है, सोडियम कार्बोनेट का अणुसूत्र है। सोडियम कार्बोनेट का अणुसूत्र N A two C O three होता है, N A two C O three, यानी कि सोडियम कार्बोनेट आंसर होगा ए नंबर वाला सही, ठीक है। और जो बी नंबर में दिया है ये बैंकिंग पावर, बैंकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र होता है, और जो डी नंबर में दिया वो साधारण नमक का रासायनिक सूत्र होता है, याद रखना। अगला क्वेश्चन आपका चूना पत्थर खरिया एवं संगमरमर किसका विविध रूप है। हम आपको कई सारे वीडियो में बताएं कि चूना पत्थर खरिया संगमरमर ये सभी एक ही होता है, और उन सभी का फ-, मतलब कि केम-, जो केमिकल फार्मूला रासायनिक सूत्र होता है वो सोडियम क्या होता है, सोडियम, अ, सॉरी कैल्शियम कार्बोनेट होता है। आंसर होगा डी नंबर। सर, तीनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है ना, तीनों का मतलब क्या होता है ना, एक ही होता है, ठीक है। तो अभी तक हमारे जो नया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज़ यार जाकर सब्सक्राइब कर लो। आप लोग बहुत यार अच्छे हो, मुझे आप लोग बहुत ही पसंद आते हो यार, आप लोग इतना अच्छे हो ना कि मेरा हर एक बात मानते हो, हर एक बात मानने का प्रयास करते हो। तो उम्मीद रखो आपको इलेवंथ में जो मैथ है ना, मैथ एकदम अच्छे से पढ़ाने का प्रयास करेंगे, एकदम तगड़ा कर देंगे। आपको कई सारे लाइव का क्लास में आकर बताएं कि मेरा मैथ बहुत ही मतलब कि ज़्यादा तगड़ा है, इलेवंथ में अच्छे से हम पढ़े हैं मैथ, और मैथ में छियासी नंबर आया था इलेवंथ में 2020 के एग्जाम में। तो अगर आप भी नब्बे प्लस छियासी प्लस नंबर लाना चाहते हैं तो एक बार हमारे साथ संपर्क करके रखिए, एग्जाम के बाद हम बेसिक स्टार्ट कर देंगे इलेवंथ का, ठीक है। तो पहले ही आप बेसिक जब मजबूत कर लीजिएगा तो आगे चलकर बहुत ही आपको फ़ायदा होगा। आप जिस सब्जेक्ट से भी मतलब कि इलेवंथ में क्लास करिएगा, जो भी आपका विषय रहेगा उस विषय का हम बेसिक आपको बताएंगे, ठीक है ना। तो यार आप लोग हर बात मानते हो हमारा, आप बहुत ही अच्छे हो यार। और भगवान से दुआ करेंगे, रब से दुआ करेंगे कि आपका रिजल्ट अच्छा बने और अच्छे से आप लिखो, और एग्जामिनेशन हॉल में एक भी क्वेश्चन आपको मतलब कि भूल ना पड़े, यानी कि मतलब भूल ना पाए, सभी क्वेश्चन याद रहे और अच्छे से अच्छे लिखकर एकदम नब्बे प्लस नंबर लाए। अगर Objective में आप अस्सी, Objective में पैंतीस, Objective में सही कर देते हो और अठारह प्रैक्टिकल मिल ही जाएगा, तो इनको जोड़ोगे तो कितना होगा, तेरह होगा और ये चार एक पाँच होगा, तिरपन हो जाएगा। और सब्जेक्टिव में आप आराम से मतलब कि सब्जेक्टिव चालीस होता है ना, उसमें तीस ला दोगे तो तीस को ऐड कर दो तो कितना होगा, तिरासी नंबर, यानी कि अस्सी प्लस हो ही गया। तो अस्सी प्लस अगर हर विषय में होगा तो चार सौ आ जाएगा। अगर आपका टारगेट चार सौ पचास का है तो पक्का चार सौ के करीब आएगा। जो विद्यार्थी चार सौ पचास का टारगेट लेकर एग्जाम देने जाते हैं ना, उनका चार सौ तीन सौ नब्बे, तीन सौ पंचानवे, यानी कि चार सौ तो पक्का आने की गारंटी रहती है। इतना तो मतलब जानो, कभी भी टारगेट बड़ा रखना चाहिए, सोच बड़ा रखना चाहिए, हर इंसान को सोच बड़ा रखना चाहिए, ठीक है। अब देखो जठर रस का पीएच मान क्या होता है? जठर रस का पीएच मान लगभग एक यानी कि वन पॉइंट टू होता है। आंसर होगा ए नंबर, ठीक है। अब देखो लोहा से जिंक लेपित करने की क्रिया को कहते हैं। लोहा से जिंक लेपित करने की क्रिया को हम लोग गैल्वेनीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? गैल्वेनीकरण कहते हैं। आंसर होगा बी नंबर। निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है? निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है? तो सी सी एल फोर हो जाएगा, यह आयनिक यौगिक होता है। आंसर याद रखना, ठीक है, आयनिक यौगिक होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो प्यारे साथी, अगला क्वेश्चन है मेरे प्यारे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है बॉक्साइट निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है? बॉक्साइट निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है? तो एल्युमिनियम धातु का प्रमुख अयस्क होता है, एल्युमिनियम का संकेत एल होता है, एल्युमिनियम धातु का प्रमुख अयस्क बॉक्साइट होता है, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है सक्रियता श्रेणी में सबसे क्रियाशील धातु कौन है? अगर सक्रियता श्रेणी की बात करें तो ऐसे में पोटेशियम भी होता है जिसका संकेत के होता है, लेकिन के नहीं दिया तो आप लोग यहाँ पर कॉपर पर टिक लगाइएगा, ठीक है। अगर ऑप्शन में पोटेशियम कॉपर आता तो पोटेशियम पर टिक लगाना ज़्यादातर, ठीक है। अगर ऑप्शन में केवल पोटेशियम रहेगा, सोडियम ये नहीं रहेगा कॉपर, तो आप लोग सिर्फ और सिर्फ पोटेशियम पर टिक लगा दीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है single bond C H O अभिक्रियाशील मूलक को कहते हैं। Single bond C H O अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं? तो एल्डिहाइड के नाम से जानते हैं उसको। एल्डिहाइड पहचानने का तरीका अंत में सी एच ओ होना चाहिए, अल्कोहल को ओ एच होना चाहिए और कीटोन को क्या होना चाहिए? सी ओ सी ओ होना चाहिए, कीटोन को सी ओ होना चाहिए, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन इथाइल अल्कोहल का आणविक सूत्र। तो इथाइल अल्कोहल का आणविक सूत्र क्या होता है ना, इथाइल सबसे पहले मिथाइल वन पर आता है, टू पर क्या आता है, इथाइल आता है, तो सी टू सी टू यहाँ पर देख सकते हैं C two H five O H है, तो यही मिथाइल अल्कोहल हो जाएगा, ठीक है। आंसर क्या होगा आपका, बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों की संख्या। आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों की संख्या कितनी होती है? सात होती है मेरे प्यारे बच्चों, सात होती है, कितना? सात होता है। अब देखो अगला प्रश्न है, मानव में डायलिसिस थैली है, मानव में डायलिसिस थैली नेफ्रान होता है या फिर न्यूरान होता है? क्या होता है? तो अट्ठाईस का नेफ्रान ना होगा, मानव में डायलिसिस थैली नेफ्रान होगा, नेफ्रान होगा या फिर न्यूरान होगा, कमेंट करके बताइए। तो ये काफ़ी कंफ्यूजन कर देने वाला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, उभयलिंगी में कौन, निम्नलिखित में कौन उभयलिंगी जंतु है? तो केंचुआ हो जाएगा, केंचुआ एक उभयलिंगी जंतु होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, कुटपाद किस में पाया जाता है? तो कुटपाद किस में पाया जाता है? अमीबा में पाया जाता है। कुटपाद किस में पाया जाता है? सॉरी सॉरी कुटपाद किस में पाया जाता है? ये आपको कई बार बता चुके हैं, ये बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको किसी न किसी तरह आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। तीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही मतलब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में मतलब आएगा, इसमें काफ़ी बच्चे मतलब कि गलती कर बैठते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा बच्चे इस क्वेश्चन में गलती कर बैठते हैं, तो आपको गलती नहीं करना है, ठीक है ना। तो आंसर बताइए, तो क्या आंसर होगा इसका, जल्दी से कमेंट करके बताइए, सभी लोग बताइएगा। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा, वेरी गुड, बहुत ही अच्छा, ठीक है। चलिए ये आप याद रखिएगा, वही याद रखिएगा, ठीक है ना, एकदम सभी लोग याद रखिएगा वही, ठीक है।
अब देखो आग आ, आ, क्या है, ऑक्सीन है। ऑक्सीन क्या है, ऑक्सीन क्या होता है ना, ऑक्सीन एक हार्मोन होता है, एक हार्मोन ना होगा ऑक्सीन, हाँ बिल्कुल एक हार्मोन होता है, ऑक्सीन एक हार्मोन होता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है? तो मनुष्य की शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि होती है उसको यकृत बोलते हैं। यकृत का दूसरा नाम लीवर भी होता है। और ऑप्शन में या करके यकृत भी दे सकता है, यकृत भी या करके दे सकता है, तो आप लोग इसी पर टिक लगेगा, सबसे बड़ी ग्रंथि यही होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जीवों में किसमें अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है? तो ईस्ट में होता है, ईस्ट में होता है। अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा ईस्ट में होता है। किसमें होता है? ईस्ट में होता है, आंसर याद रखना। अब अगला क्वेश्चन है, कीटों के पंख और चमगादड़ के पंख किस तरह के अंग है? संवृत अंग, अवशेषी अंग या फिर समजात अंग, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपका है, अगला क्वेश्चन क्या है, इसका आंसर क्या होगा? कीटों के पंख और चमगादड़ के पंख किस तरह का संवृत्ति अंग होगा या फिर अवशेष या फिर समजात अंग होगा? समजात ना अंग ना होगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, विकासशील दृष्टि से दृष्टिकोण से हमारी किससे अधिक समानता है? तो चीन के विद्यार्थी से। कहाँ से है? तो चीन के विद्यार्थी से। आंसर होगा ए नंबर। प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या होता है? तो पूरा वायुमंडल का मतलब पृथ्वी का ऊर्जा, पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य होता है, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, हरे पौधे कहलाते हैं, हरे पौधे उत्पादक कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं प्यारे हमारे प्यारे साथी? आंसर होगा सी, ए नंबर, उत्पादक कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन जैव अनवीकरणीय पदार्थ है? जैव अनवीकरणीय पदार्थ है, इसका आंसर कमेंट करके बताओ। डाउट है इस क्वेश्चन में, जल्दी से कमेंट करके बताओ, ठीक है। उन उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो जीवधारी हो जाएगा, जीवधारी प्राकृतिक संसाधन नहीं होता है। आंसर आपका डी नंबर हंड्रेड परसेंट सही उत्तर होगा। अब देखो यूरो यूरो सेकेंड का संबंध है तो वायु प्रदूषण से होता है, यूरो सेकेंड का संबंध वायु प्रदूषण से होता है। बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो बैटरी से डायरेक्ट करंट प्राप्त होती है, डीसी धारा प्राप्त होती है, याद रखना, ठीक है, डीसी प्राप्त होती है। अब देखिए अगर डीसी यानी कि ये नंबर ना होगा, दिष्ट धारा ए नंबर होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? निम्नलिखित में कौन जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? तो नाभिकीय ऊर्जा हो जाएगा, नाभिकीय ऊर्जा क्या होगा? नाभिकीय ऊर्जा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन नवीकरणीय ऊर्जा है? तो नवीकरणीय ऊर्जा पूछा जा रहा है तो सौर ऊर्जा हो जाएगा, ऐसे में नाभिकीय ऊर्जा भी होगा, लेकिन यहाँ पर नवीकरणीय ऊर्जा पूछा जा रहा है तो सौर ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ आपका नाभिकीय ऊर्जा होगा। अब देखो निम्न निम्न में कौन अवकारक है? तो अवकारक और ऑक्सीकारक दोनों का बोध कराता है H two S, H two S, H two, H two S, ठीक है। और एच टू ओ टू मतलब कि आता है, ठीक है, लेकिन इसमें होगा आपका डी नंबर आंसर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में में से पीएच का कौन सा क्षारक विलयन का मान देता है? क्षारक विलयन का मान तेरह देगा, क्योंकि सात से अधिक क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है ना, तो आपका आंसर डी नंबर ही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सही है? निम्नलिखित में कौन सही है? सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट सही है, यह मतलब कि अणुसूत्र सही होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका लिटमस, लिटमस, लिटमस बैंगनी बैंगनी, लिटमस रंजक बैंगनी का रंग होता है जो निकाला जाता है तो लाइकेन से निकाला जाता है, आंसर ए नंबर होगा। अब देखो अगला क्वेश्चन है आपका, शुष्क भूजा बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की गैस क्रिया, गैस की क्रिया से कौन सा पदार्थ बनता है? तो देखो वहाँ पर दोस्तों दो पदार्थ का निर्माण होता है, जल का भी और विरंजक चूर्ण का भी। जैसे कि आप देख सकते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बुझा हुआ चूना हाइड्रोक्साइड के होल ट्वाइस क्लोरीन गैस मुक्त की जाती है तो क्या बनता है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनेगा और साथ में आपका जल भी बनेगा। तो यहाँ पर दो पदार्थ आपको मिल रहा है, तो आप किस पर टीका लगाना चाहेंगे ये आप ही डिसाइड करिए। तो कमेंट सेक्शन में डिसाइड करके आपको ज़रूर, आप ज़रूर बताइएगा। अगर आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन जिस भी सब्जेक्ट का चाहिए, जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक नया लिंक मिलेगा, नया चैनल का, उसी चैनल के माध्यम से आपको मिलेगा। अभी हम आपको मतलब कि उस पर सामाजिक विज्ञान का अपलोड किए हैं, अब आप वहाँ पर हिंदी का भी अपलोड कर दिए हैं, हिंदी का भी और साइंस का भी अपलोड करेंगे अभी दो तीन बजे करीब में। और शाम को हम इसी चैनल पर आपको हिंदी मैथ का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देने वाले हैं, एकदम vvi लड़ने वाला, ठीक है। तो आप लोग मतलब कि जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you, आप बहुत ही अच्छे हो और लक्की हो कि आप हमारे साथ पढ़ रहे हो, हमारे साथ क्लास कर रहे हो और अच्छा नंबर आएगा। रब से और भगवान से दुआ करेंगे कि आपका पूरा का पूरा अच्छा नंबर आने आए, ठीक है। और एकदम अच्छे से एग्जाम दीजिएगा सब लोग, ठीक है ना।